जिस तरीके से जिक्र कर रहे हैं ये कि प्रशासन का पूरा सहयोग था, चाहे वो पुलिस हो, शासन का पूरा सहयोग था, सरकार हो, लेकिन एक बहुत बड़ी समस्या ये थी कि अगर आप डॉक्टर भी हैं पर घर तो आपको लौट के जाना है ना, आपकी भी बीवी बच्चे हैं, आपका भी परिवार होता है। कभी मन में ये विचार आया कि नहीं कुछ दिन हम भी नहीं जाते, पूरा देश लॉक है, हम भी थोड़े दिन घर पे अपने परिवार के साथ व्यतीत करते हैं?
नहीं रंजना जी, ऐसा नहीं है। एक्चुअली जिस समय कोविड का ये दौर शुरू हुआ मार्च के महीने से, हमारे पास पहला पेशेंट मेडिकल कॉलेज में 9 मार्च को आया, तब से दौर शुरू हुआ। शुरुआती स्तर पर देखा जाए तो इक्का दुक्का पेशेंट ही आ रहे थे। धीरे धीरे मार्च से लेकर के अप्रैल के फर्स्ट वीक में पहुंचते पहुंचते ऐसा लगने लगा कि संख्या अचानक से बढ़ रही है। पूरे मेडिकल कॉलेज का पूरा की पूरा मेडिकल फ्रेटर्निटी, पैरामेडिकल स्टाफ, ये सब लोग एक रफ्तार में काम करने को तत्पर हुए। वो एक समय बड़ा नया सा और अजीब सा था, क्योंकि काम ऐसा था जो कभी देखा सुना नहीं है।
बिल्कुल।
घर परिवार के बारे में बस जानकारी नहीं थी, क्वारंटीन में रहना ये सोच करके भी बड़ा दहशत होती थी सभी लोगों को कि आगरा में रह करके घर से दूर चार चौदह दिन के लिए अलग किसी होटल में रहना है, और उस चौदह दिन के बाद फिर फर्दर चौदह दिन के लिए अट्ठाईस दिन के लिए आपको अपने घर से दूर रहना है। ये दिक्कतें होती थी, लेकिन चैलेंजेस चूंकि सामने थे और कोविड जैसी बीमारी जिसको हम धीरे धीरे करके समझ पा रहे थे, वो अपने विकराल रूप धारण करती जा रही थी। क्योंकि आगरा पूरे उत्तर प्रदेश में देखें तो अप्रैल के फर्स्ट वीक से लेकर के अप्रैल के मई के फर्स्ट वीक में आगरा में तेजी से एक पीक आई थी, तो वो समय हमारे लिए बड़ा चैलेंजिंग था। तो इस तरह के विचार आते जरूर हैं एक इंसान होने के नाते, लेकिन चैलेंजेस सामने हैं तो उसको फेस भी करना है।
लेकिन क्योंकि सालों से आप इस प्रोफेशन में होंगे, कोरोना का जो दौर था, डर के साथ काम करना और जो बरसों से आप काम करते हुए आ रहे हैं, जहां पर निश्चिंत होकर आप अपनी ड्यूटी करते थे, कितना डिफरेंस, अंतर देखने को मिला?
नहीं, अंतर रहता था, बिल्कुल अंतर रहता नहीं था, बल्कि अंतर अभी भी है। उस दौर में एक फ़र्क ये था आज के और उस दौर में, उस समय वो बीमारी बिल्कुल नई थी, ट्रीटमेंट मोडेलिटीज़ हमारे पास बहुत ज़्यादा नहीं थी। ऐसे समय में किसी बीमारी को जिसको हम जानते नहीं ढंग से, उसका ट्रीटमेंट नहीं पता है, उससे इन्फेक्ट होने की कंडीशन आपको भयभीत तो करती है, लेकिन चूंकि वो काम आपका प्रोफेशन है, आपको वो काम करना है, आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा। बॉर्डर पर खड़ा सिपाही अगर ये सोचे कि सामने से गोली आएगी तो मेरा क्या होगा, तो वो फिर सिपाही वहाँ खड़ा हो ही नहीं सकता, बॉर्डर हमारा सिक्योर रह ही नहीं सकता। वही स्थिति हमारी थी, हम जा कहीं नहीं सकते थे, हमें यहीं फाइट करना था। भय के साथ में धीरे धीरे करके उसके साथ रहना और उससे लड़ना सीख लिया हम लोगों ने।
बिल्कुल, जिस तरीके।